Hello students, welcome to Talking Textbook Living No Child Behind, present from Kota to India Teaching Live. I am Lokendra Singh Panwar and today we will discuss about chapter number 18 of class 10th Mental Ability and that is calendar test. तो बेटा आज हम जो मेनली यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं वो Calendar test है और इसी का फर्स्ट Lecture स्टडी करेंगे जहां पर हम इसके Introduction फेज के बारे में डिस्कशन करेंगे। अभी तक आप कैलेंडर को काफी अच्छे से देखते हुए आए हो, है ना। मिस्टर इंडिया मूवी सभी ने देखी है जिसमें एक कैलेंडर रहता है। अरे बच्चा वो कैलेंडर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, जो आपके डेट वाला कैलेंडर होता है ना उसी की मैं बात कर रहा हूं। यहां पर उसमें आप सिर्फ और सिर्फ डेट देखते हो, डे देखते हो कि हाँ आज ये है, आज वो है, आज ये Week का ये दिन है, आज Week का वो दिन है। इस तरह के आपके कंसेप्ट दिमाग में चलते हैं। हाँ इस डेट को मेरे लीव मिलने वाली है या वेकेशन, समर वेकेशन आने वाले हैं, विंटर वेकेशन आने वाले हैं या दिवाली वेकेशन आने वाले हैं। लेकिन कभी सोचा कि ये कैलकुलेशन किस तरह से लगाई जाती है? अगर मैं सडनली आपसे पूछ लेता हूं, मान लीजिए कि आपको आज से ट्वेंटी इयर्स पहले कोई मैंने मंथ दे दिया और आपको डेट दे दिया कि इस डेट को कौन सा डे था, आप बता सकते हो क्या? नहीं बता सकते हो। क्यों? क्योंकि आपकी कैलकुलेशन ही नहीं बनेगी या इस तरह की कि आप सोचोगे कि सर ऐसा कैसे पॉसिबल है। तो बेटा आज हम मेनली यहाँ पर हम वही चीज सीखने वाले हैं। ओके, तो चलिए Lecture स्टार्ट करने से पहले आपको पता है जैसा कि हम क्या करने वाले हैं, हमारे प्रमोशनल पार्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो आ जाओ फटाफट से जल्दी से हमारे प्रमोशनल पार्ट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। जैसा कि आपको पता है हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं यहाँ क्लास सिक्स टू एट के ओलंपियाड एग्जाम्स की प्रिपरेशन, साथ ही साथ NTSE, NSEJS, PRMO के साथ साथ आप अपने स्कूल एग्जाम्स की भी काफी शानदार और जबरदस्त प्रिपरेशन कंटिन्यू हमारे साथ कर रहे हैं। ये हमारी ऑसम टीम है बेटा, जिनके साथ आप काफी अच्छी अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो। I hope मैं इसी आपसे पूरी पूरी उम्मीद करता हूं, क्योंकि ये फैकल्टीज मेंबर्स जो है ना आप सभी के लिए बेहद ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। सो प्लीज आप इन फैकल्टीज के साथ बने रहें और टाइम टू टाइम अपने जो भी डाउट्स है इन फैकल्टीज के साथ में क्लियर करते रहें, क्योंकि इन फैकल्टीज मेंबर्स ने जो आपको नोट्स रेडी करवाए ना, ये नोट्स आपके एग्जाम टाइम पर बेहद ज्यादा हेल्पफुल एंड यूजफुल रहने वाले हैं। ये मेरा जनरल Introduction है, इससे आप काफी अच्छे से वाकिफ हैं। सही मेनली हम यहाँ पर बात करते हैं कनेक्टिविटी की, कि किस तरह से आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। तो कनेक्टिविटी का जो सबसे अच्छा ऑप्शन है वो है हमारे पास टेलीग्राम का ऑप्शन। अगर अभी तक आपने गूगल प्ले स्टोर से टेलीग्राम इंस्टॉल नहीं किया है तो फटाफट से देख के आ रहे हो, इंस्टॉल करो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं यहाँ पर लेकर आया हूं आप सभी के लिए डीपीपीज और स्टडी मटेरियल। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आप यहां देखोगे कि हमने डिफरेंट डिफरेंट क्लास के लिए डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स बनाए हुए हैं और इन ग्रुप्स के जो कोड्स है वो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो क्लास सिक्स का आपका ग्रुप कोड है T dot M S slash T T B zero six, class seven T dot M S slash T T B zero seven, as well as class eight T dot M S slash T T B zero eight, class ninth T dot M S slash T T B zero zero nine and class tenth T dot M S slash T T B zero ten. आपको अपनी रेलेवेंट क्लास के अकॉर्डिंग अपना ग्रुप कोड एंटर करना है और फटाफट से डीपीपीज और स्टडी मटेरियल को रिव्यू करना स्टार्ट करना है। तो फटाफट से आपको क्या करना है, टेलीग्राम इंस्टॉल करके चैनल सब्सक्राइब करना है और डीपीपीज और स्टडी मटेरियल रिव्यू करना स्टार्ट करना है। अगर आपको और अच्छे से प्रिपरेशन करना है बेटा तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, जो कि है W W dot talking textbook dot in. जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करते हो तो आप यहाँ देखोगे कि हमने डिफरेंट डिफरेंट CLASS के लिए डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस बनाए हुए हैं। आपको अपनी रेलेवेंट CLASS के अकॉर्डिंग अपना पैकेज सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल आप Class 10th में हैं तो Class 10th का फाउंडेशन का पैकेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। स्क्रीन पर आपको टू टाइप्स के पैकेजेस नजर आ रहे हैं। फर्स्ट पैकेज जो है आपका स्टडी मटेरियल से रिलेटेड है, सेकंड पैकेज आपका टेस्ट सीरीज से रिलेटेड है। फर्स्ट पैकेज की अगर हम बात करते हैं तो इसमें मिलने वाला है आपको comprehensive study material, recorded in live classes, homework submission, biweekly quizzes and periodic sample paper. इतनी सारी चीजें आपको यहाँ मिलने वाली है। तो क्या करना है, फटाक से बाय now पर क्लिक करके सीधा पहुंचना है प्राइस डिटेल्स के ऑप्शन पर। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे पास जो स्टडी मटेरियल है सफिशिएंट है, मुझे स्टडी मटेरियल की नीड नहीं है, मुझे तो एक अच्छी सी टेस्ट सीरीज मिल जाए, तो बेटा उसका भी ऑप्शन मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए काफी शानदार और जबरदस्त। आप सभी के लिए यहाँ पर एक टेस्ट सीरीज का जो ऑप्शन है इसका कॉस्टिंग प्राइस है 3500 रुपीज और इसमें मिलने वाला है आपको periodic test paper, recorded in live classes and biweekly quizzes. तो आपको क्या करना है, फटाक से बाय now पर क्लिक करके सीधा पहुंचना है प्राइस डिटेल्स पर। और जैसे ही आप प्राइस डिटेल्स के ऑप्शन पर जाते हो, बहुत ही अच्छी एक गुड न्यूज है आप सभी के लिए, मैं लेकर आया हूं यहाँ सभी के लिए 30% का डिस्काउंट ऑफर। कितना? 30% का डिस्काउंट ऑफर। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना होगा, एक कूपन कोड यूज करना है और वो आपका कूपन कोड रहने वाला है LSLIVE। तो फटाफट से आप इस कूपन कोड को अगर नोट करना चाहे तो नोट कर लीजिए, और अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि इस कूपन कोड के बिहाफ पर ही आपको यहाँ पर 30% का डिस्काउंट मिलने वाला है। ओके, तो फटाफट से अगर आप इस कूपन कोड को नोट करके फर्स्ट पैकेज पर अप्लाई करते हो तो ये जो 10,000 का पैकेज नजर आ रहा है ना, ये आपको ओनली ऑन 7,000 रुपीज में, और सेकंड पैकेज जो आपको 3,500 रुपीज का नजर आ रहा है ये आपको ओनली ऑन 2,450 रुपीज में मिलेगा। तो आपने देखा ना कितना शानदार और जबरदस्त आपको यहाँ डिस्काउंट मिल रहा है। तो फटाक से बाय पैकेज पर क्लिक करके सीधा क्या करना है, पेमेंट गेटवे के ऑप्शन पर चले जाना है। अगर आप फर्स्ट पैकेज सेलेक्ट करते हो तो यहाँ फर्स्ट पैकेज का अमाउंट और सेकंड पैकेज सेलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ सेकंड पैकेज का अमाउंट मिलेगा। और साथ ही साथ पेमेंट से रिलेटेड आपको यहाँ कुछ फैसिलिटीज भी मिलने वाली है, जैसे कि credit card, debit card, net banking. जिस भी फैसिलिटीज से आप चाहो उस फैसिलिटीज से आप पेमेंट कर सकते हो और हमारा सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। इस पूरी प्रोसेस में अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो यहाँ एक छोटू सा नंबर गिवन है nine five four nine zero four double one double one, फटाक से फोन उठाना है, इस नंबर पर कॉल करना है और इस पूरी प्रोसेस से रिलेटेड जो भी क्वेरी आपको करना है कंप्लीटली क्वेरी आप यहाँ पर कर सकते हो। तो फटाफट से क्या करोगे, इस कूपन कोड को भी नोट करोगे और इस नंबर को भी नोट करोगे। चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से ले लिया स्क्रीनशॉट। चलो आ जाओ, Lecture स्टार्ट करने का टाइम आ गया और आपको पता है Lecture स्टार्ट करने से पहले हम क्या करते हैं, एक कार्डिनल प्रॉमिस करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आपकी और हमारी बॉन्डिंग बनी रहे। अब बोलोगे कि सर इतना सारा सिलेबस तो कंप्लीट करा दिया और अभी भी बॉन्डिंग ही बनाओगे क्या? अरे बेटा जो नए आएंगे उनके साथ तो बनानी ही होगी ना। तो आ जाओ फटाफट से एक कार्डिनल प्रॉमिस कर लेते हैं। I promise listen to the complete lecture and make proper notes of it so that I can become a smart student. Smart आप ऑलरेडी इसे आपको क्या बनना है यहाँ पर, स्मार्ट स्टूडेंट। और स्मार्ट स्टूडेंट बनने के लिए आपको क्या करना होगा, स्मार्ट स्टडी करनी है। तो फटाफट से पेन कॉपी निकालो बिना देर किए हुए और स्मार्ट स्टडी करना शुरू करो मेरे साथ। तो जिस Lecture का आपको बेसब्री से इंतजार था, Lecture number first, introduction phase of calendar test, आपके सामने है। यहाँ पर हम इसके Introduction के बारे में डिस्कशन करेंगे। ओके, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहले लीप Year क्या होते हैं, ऑर्डिनरी ईयर्स क्या होते हैं। साथ ही साथ अगर आपसे पूछ लिया जाए टाइम सीक्वेंस से रिलेटेड कंसेप्ट तो वो क्या रहने वाला है, कैलेंडर से रिलेटेड कंसेप्ट वो क्या रहने वाला है, ये सारी चीज़ें काफ़ी इजीली काफ़ी अच्छे तरीके से आप समझने वाले हो। कैलेंडर तो आप सभी ने देखा हुआ ही है, इसे काफ़ी अच्छे से। स्टार्टिंग फर्स्ट डे जो होती है वो फर्स्ट होती है, और कोई मंथ आपके थर्टी Days का होता है तो कोई मंथ आपके थर्टी वन Days का होता है, ये भी आपको काफ़ी अच्छे से पता है, है ना। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि Odd days क्या होते हैं तो आप फटाफट से क्या बोलोगे, सर वन थ्री फाइव सेवन nine eleven ये सारे Odd days हो गए हैं ना। ये मैथ्स थोड़ी है, ये मैट है, Mental Ability. तो यहाँ पर Odd days का जो Calendar test के लिए कंसेप्ट है ना वो डिफरेंट है थोड़ा। ओके, तो कहीं ऐसा मत सोचना कि इवन और ओड वाला सीक्वेंस यहाँ नजर आने वाला है, नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। ओके, तो चलिए फटाफट से हम इसका स्टार्टिंग करते हैं। वाई this Lecture, इस Lecture को क्यों स्टडी करना चाहते हैं, साथ ही साथ हमारे यहाँ पर Keywords क्या रहने वाले हैं, लर्निंग आउटकम्स क्या रहने वाले हैं, सब कुछ आपको नजर आ रहे हैं। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, और नोट करना है तो आप इसको नोट भी कर सकते हो फटाफट से। हो गया नोट, चलें तो आ जाओ भाई। देखो Calendar test, Calendar test के लिए मैंने आपको काफी सारे पॉइंट्स लिख कर दिए हुए हैं यहाँ पर, लेकिन ये किस तरह से होने वाले हैं, किस तरह से हम इन्हें अप्लाई करने वाले हैं, इन सबको हम देख लेते हैं पहले, है ना। यहाँ पर आपको Calendar test में देखो, सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, एक तो आपको लीप Year पता होना चाहिए, एक आपको ऑर्डिनरी Year पता होना चाहिए कि क्या होते हैं, ठीक है ना। अगर आपको इन दोनों में डिफरेंस पता है ना, तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पर इन दोनों में डिफरेंट के बेस पर डेट भी बता सकते हो, डे भी बता सकते हो, सब कुछ। आ जाओ। We are to find the date of the week on mentioned date, mention date, certain concepts are defined as under। मतलब कि हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, किसी भी Week का डे फाइंड कर सकते हैं जो हमें मेंशन की हुई है डेट उसके बेस पर। ओके, देखो अब सबसे पहले एक होता है आपके पास ऑर्डिनरी Year. क्या होता है? ऑर्डिनरी Year, ऑर्डिनरी Year, और एक होता है आपके पास लीप Year. क्लियर? कोई प्रॉब्लम? हाँ या ना? फटाक से बोलो। नहीं तो ईयर्स कितने टाइप्स के हुए आपके पास? एक तरह से बेसिक कॉन्सेप्ट हम कह सकते हैं, ईयर्स हमारे पास हैं टू टाइप्स के। कौन कौन से? एक तो वह ऑर्डिनरी Year और एक होता है लीप Year. अब ऑर्डिनरी Year कौन सा होता है? जिसमें 365 Days होते हैं। कितने Days होते हैं? 365 Days होते हैं। वो तो क्या होगा आपका ऑर्डिनरी Year. और लीप Year क्या होगा? फटाफट से बोलो, जिसमें 366 Days होते हैं।
क्लियर? कोई दिक्कत नहीं? चलो अब देखो यहां पर अगर हम ध्यान से देखते हैं, an ordinary year has 365 days. Ordinary year में कितने Days है बेटा? नंबर ऑफ Days बोलो जल्दी से फटाफट से। 365। क्यों है 365? इसका साइंटिफिक रीजन भी मैं अभी आपको, आपको बताने वाला हूं, ठीक है। An ordinary year first and last day of the years are same. अगर आपके पास कोई ऑर्डिनरी Year है तो उसका याद रखना फर्स्ट डे जो होगा वही उसका लास्ट डे भी रहने वाला है, समझे या नहीं समझे? मान लीजिए अभी कोई सा भी Year ले लीजिए आप, 2020 ले लीजिए या 2019 ले लीजिए, जो भी आपकी इच्छा हो, ठीक है, काउंटिंग आप सभी को आती है। अगर आप 2020 का फर्स्ट डे, 2020 का फर्स्ट डे क्या ले रहे हो, संडे ले रहे हो, तो 2020 का जो लास्ट डे होगा, मतलब फर्स्ट जैन 2020 एंड 31 दिसंबर 2020, दोनों सेम रहने वाला है। मतलब कि अगर इधर संडे है तो उधर भी क्या होगा, संडे ही होगा। नहीं समझ में आया? देखो फर्स्ट जैन 2020 और 31 दिसंबर 2020, अगर संडे है, ये संडे है तो ये भी क्या रहने वाला है, संडे ही रहने वाला है। कब? जब ऑर्डिनरी Year हो, ठीक है, क्लियर? कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो नेक्स्ट देखिए, a leap year has 366 days. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया लीप Year में कितने Days होते हैं, 366 Days होते हैं। Every year which is divisible by 4 is called a leap year. अगर हर एक Year को हम डिवाइड करते हैं और वो 4 से डिविजिबल हो रहा है तो वो लीप Year होगा। अब आप मुझे बताओ, क्या आपके पास 1996 लीप Year है? हाँ या ना? फटाफट से बोलो, क्या 1996 4 से डिविजिबल हो रहा है? ये लो 1996, 4 4 ज़ा 16, कितना बच गया 3, 4 9 ज़ा 36, 4 9 ज़ा 36। क्लियर है? हाँ या ना? क्लियर है ना? तो देखो अब यहां पर फटाफट से, यहां पर अगर हम इसको ध्यान से देखते हैं, यहां पर हम इसको ध्यान से देखते हैं तो जैसे कि one two double zero, twelve hundred, sixteen hundred, nineteen ninety two, two thousand four are लीप ईयर्स, ये सभी क्या है हमारे पास, लीप ईयर्स है। क्यों है? क्योंकि ये सभी 4 से डिविजिबल है। तो मैंने क्या बोला, ऐसे ईयर्स जो 4 से डिविजिबल हो वो सारे ईयर्स क्या होंगे हमारे, लीप ईयर्स होंगे। क्लियर? कोई दिक्कत है यहां तक? नहीं है, समझ में आ गया आपको? चलो नेक्स्ट देखो, for a leap year if first day is Monday then last day will be Tuesday. अगर लीप Year की बात की जाए तो फर्स्ट डे अगर आपका मंडे होगा, मतलब कि मान लीजिए कोई भी आपने लीप Year ले लिया और उसका फर्स्ट जैन का फर्स्ट डे अगर आपका मंडे है तो लास्ट डे मतलब कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर वाला जो डे होगा वो जस्ट उसका नेक्स्ट डे होगा, तो वो क्या होगा, ट्यूसडे होगा। जबकि ऑर्डिनरी Year में क्या रहने वाला था कि जो फर्स्ट डे है वही आपका लास्ट डे है। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया आपको, ऑर्डिनरी Year और लीप Year, इन दोनों का कंसेप्ट एक बार बिल्कुल ध्यान से वापस देख लो। ऑर्डिनरी Year और लीप Year, यहां first and last day are same, क्या होंगे, फर्स्ट और लास्ट डे सेम होंगे Year के। जबकि यहां पर फर्स्ट डे अगर मंडे है तो लास्ट डे जो रहेगा वो क्या रहेगा, ट्यूसडे। क्लियर? कोई प्रॉब्लम नहीं? चलिए नेक्स्ट देखिए, in a leap year February is on 29 days but in ordinary year it has only 28 days. अब आपको पता चला लीप Year में 36 Days क्यों होते हैं, क्योंकि फरवरी जो मंथ होता है, फेब हमेशा अगर 29 Days का हुआ, कितने Days का हुआ, 29 Days का, तो वो Year आपका लीप Year रहेगा। अगर फेब आपका 28 Year, अ, 28 ईयर्स का हुआ तो वो आपका क्या रहेगा, ऑर्डिनरी Year रहेगा। दोनों में रीजन समझ में आ गया ना आपको, क्या रीजन है, क्या डिफरेंट है। लीप Year 360 Days, अ, 366 Days के क्यों होते हैं, क्योंकि उसमें फरवरी जो मंथ होता है फेब हमेशा 29 Days का होता है, इसीलिए 366 Days होते हैं पूरे Year में। और अगर फेब 28 Days का है तो आपके 365 Days ही होंगे और वो ऑर्डिनरी Year होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखिए, Year ending is zeros but not divisible by 400 is not considered a leap year. अगर मान लीजिए आप ये सोचते हो कि किसी भी Year के पीछे आपको जीरो जीरो मिल जाए, क्या मिल जाए, जीरो जीरो मिल जाए और वो आपका लीप Year हो जाएगा। किसी भी जीरो Year का आप में अगर जीरो जीरो मिल गया पीछे तो वो आपका लीप Year हो जाएगा। अगर आप ऐसा सोचते हो तो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि वो 4 से डिविजिबल होना जरूरी है। मान लीजिए जैसे आप लेते हो यहां पर 1100, अब पीछे जीरो जीरो आ गया तो क्या 11 4 से डिविजिबल है क्या? नहीं है। 1300 4 से डिविजिबल है? नहीं। 1400 नहीं। 1500 नहीं है। 1700 नहीं है। 1800, 1900, 2100। तो आप फाइनली क्या देख रहे हो, ये नहीं कह सकते हो आप कि अगर किसी भी ईयर के पीछे जीरो जीरो आ गया तो वो लीप ईयर होगा आपका, नहीं, पॉसिबल नहीं है। क्यों? वो 4 से डिविजिबल होना जरूरी है। अगर वो 4 से डिविजिबल है तभी आपका वो लीप ईयर है, और अगर 4 से डिविजिबल नहीं है तो लीप ईयर नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखिए, the day on which calendar start और the very first day first Jan 001 was Monday. Calendar year is from first Jan to thirty first December, financial year is from first April to thirty first March. देखो आपका जो कैलेंडर स्टार्ट होता है ना, कैलेंडर में जो डेट स्टार्ट होती है वो कहां से होती है? फर्स्ट जैन से। किसी भी ईयर की फर्स्ट जैन जो रहेगी वहां से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। क्लियर? और अगर हम फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं, ठीक है, तो वो होता है आपके पास यहां पर फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक, मतलब कि इस म-, इस ईयर का थर्टी फर्स्ट अप्रैल और नेक्स्ट ईयर का थर्टी फर्स्ट मार्च तक, ठीक है। इसके बीच का जो भी टाइम पीरियड रहता है वो होता है फाइनेंशियल ईयर। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। फटाक से स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, नोट करना है तो नोट करो फटाफट। हो गया यहां तक? तो एक बार मैं क्लियर कर देता हूं आपको फाइनली, ताकि आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाए। ईयर्स को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है? टू पार्ट्स में, ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर। ऑर्डिनरी ईयर में नंबर ऑफ डेज 365 डेज, लीप ईयर में नंबर ऑफ डेज 366 डेज। कोई प्रॉब्लम? हाँ या ना? फटाक से बोलो। नहीं। यहां तक सब कुछ क्लियर? चलिए नेक्स्ट देखिए, यहां से अगर आप देखते हो, यहां से अगर आप देखते हो तो क्या नजर आएगा आपको? यहां से देखने पर आपको सीधा सीधा सा पता चलता है कि लीप ईयर में और ऑर्डिनरी ईयर में यहां जो फेब होता है वो 28 डेज का होता है। कितने का होता है? 28 डेज का होता है। और यहां जो फेब होता है वो 29 डेज का होता है। कोई दिक्कत? हाँ या ना? नहीं। चलिए ये भी क्लियर हो गया। फिर नेक्स्ट देखिए, लीप ईयर डिविजिबल बाय 4, ठीक है, किससे डिविजिबल होगा ये? 4 से। क्लियर? यहां तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम देखते हैं कि अगर हमारे पास ऑर्डिनरी ईयर है तो इसका जो फर्स्ट डे होगा और लास्ट डे होगा सेम होगा। कैसा होगा? सेम होगा। और लीप Year का फर्स्ट डे होगा और लास्ट डे होगा, ये दोनों डिफरेंट होंगे। ठीक है, फर्स्ट डे अगर मंडे है तो लास्ट, लास्ट डे आपका ट्यूसडे होगा, मतलब कि फर्स्ट डे का जस्ट नेक्स्ट डे रहने वाला है। क्लियर? कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपको इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्योंकि ये सारा जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था वो मैंने आपको लिख कर दे दिया है ताकि आपको सीधा सा समझ में आ जाए। ओके, फटाफट से चले आगे। चलो अब बात आती है Odd days की कि Odd days क्या होते हैं। ठीक है, the number of days exceeding the complete number of weeks in a duration in number of odd days during the during the duration. ठीक है, देखो अगर मैं आपसे सीधे से पूछता हूं वन Year, वन Year, वन Year में टोटल कितने वीक्स होते हैं? वन Year में टोटल कितने वीक्स होते हैं? तो आपके माइंड में क्या आएगा? फटाफट से बोलो, जल्दी से बोलो फटाफट से। वन Year में अगर मैं टोटल वीक्स की बात करता हूं तो कितने वीक्स होते हैं? आपको पता है काफी अच्छे से 52 होते हैं। ठीक है, ये लो। अगर यहां से आपसे पूछा जाए कि Odd days बताने हैं, मान लीजिए मैंने आपको दे दिया 10 Days, कितने दिए दिए मैंने? 10 Days. अब इस 10 Days में आपको बताना है कि कितने आपके Odd days रहेंगे। कैसे बताओगे? सोचो किस तरह से बताओगे कि इन 10 Days में नंबर ऑफ Odd days कितने हैं। सोचो फटाफट से बोलो किस तरह से बताओगे। देखो इसके लिए जो सबसे अच्छा ऑप्शन है ना वो यही है। 10 में आप क्या करोगे, एक Week में जितने Days होते हैं उसका डिवाइड कर दोगे। क्या करोगे? एक Week में जितने Days होते हैं उसका डिवाइड करोगे। तो आप यहां देखोगे कि एक Week तो कंप्लीट मिल रहा है आपको। क्या मिल रहा है यहां से? वन Week तो कंप्लीट मिल रहा है। और एक्स्ट्रा Days कितने मिल रहे हैं, मतलब कि रिमाइंडर कितना मिल रहा है आपको? 3 Days. कितने रिमाइंडर मिल रहा है आपको? 3 Days. कोई प्रॉब्लम? हाँ या ना? नहीं। क्लियर यहां तक? चलो अब यहां से नंबर ऑफ Odd days जो मिलेंगे वो कितने मिलेंगे हमें? 3 मिलेंगे। क्यों? क्योंकि देखो वन Week तो कंप्लीट हो गया ना, वन Week के अलावा जितने भी Days बच रहे हैं ना वो सारे आपके Odd days है। जैसे 21 Days, 21 Days में नंबर ऑफ Odd days कितने होंगे सोचो। मान लीजिए आपके पास ये 21/7 है, क्या है 21/7। अगर आप यहां पर 21 में 7 का डिवाइड करते हो तो आप ये देखोगे कि 3 वीक्स कंप्लीट हो रहे हैं। यहां से number of days Odd days कितने मिले, 0। कितने, 0 Odd days. ठीक है, यहां पर 3 जो है ये Odd days है। कोई प्रॉब्लम यहां तक, हाँ या ना, फटाक से बोलो। नहीं है, समझ में आ गया पूरा आपको। फटाफट स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, नोट करना है तो नोट कर लो जल्दी से। फिर देखो 42 Days में आपको बताना है कि Odd days कितने होंगे। क्या करोगे, चलो 42 आपके लिए इजी है। 96, 96 में आपके पास नंबर ऑफ Odd days कितने हैं ये आप बताइए। 96 में जब आप 7 का डिवाइड करोगे तो क्या देखोगे, सेवन वन जा सेवन, कितना बच गया 3, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। ठीक है, 21, लेकिन और ज्यादा हो रहा है यहां पर, हो रहा है क्या, 2 बच गया यहां से, 2 और 26 नहीं हो रहा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस फाइव, मतलब कि यहां पर आप देखोगे कि 13 वीक्स तो आपके कंप्लीट हो रहे हैं, 13 वीक्स तो आपके कंप्लीट हो रहे हैं, और 5 जो है वो क्या है आपके Odd days है। क्लियर? तो इस तरह से हम Odd days फाइंड करते हैं। यहां तक समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं है। चलो नेक्स्ट, अगर आपसे पूछा जाए नंबर ऑफ Odd days के अकॉर्डिंग कौन सा डे रहने वाला है, तो आप क्या बताओगे? ये देखो 0 1 2 3 4 5 6। ठीक है, अगर 0 Odd days है मतलब संडे, 1 ऑड डे अगर आपके पास आता है कि 1 सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑड डे है, तो वो कौन सा रहने वाला है लास्ट डे आपका? मंडे। 2 Odd days है मतलब ट्यूसडे, 3 Odd days मतलब वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे। कोई प्रॉब्लम यहां तक? हाँ या ना? फटाफट से बोलो। नहीं है। ये आपके पास अगर मान लीजिए 0 Odd days आते हैं तो आप क्या बोलोगे कि वो कौन सा डे होगा? संडे होगा। 1 ऑड डे आता है मतलब मंडे, 2 Odd days आते हैं मतलब ट्यूसडे, 3 Odd days आते हैं मतलब Wednesday, 4 odd days Thursday, 5 Friday, 6 Saturday. कोई प्रॉब्लम नहीं। छापना है तो छाप लो, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि इससे अच्छी तरह से आपको कोई नहीं समझा सकता। जितना एक तरह से बेसिक लेवल होता है ना, उससे मैं आपको पूरा समझा रहा हूं, ताकि एक बार आपको ये पूरा Calendar test समझ में आ गया ना तो आंख बंद करके क्वेश्चन सॉल्व करोगे। सीधी सी बात, तो ये माइंड में पहले सॉल्व कर लोगे, डायरेक्ट चेक कर लोगे। ओके, चलो आ जाओ अब नेक्स्ट। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर counting of Odd Days, Odd Days की जो काउंटिंग होने वाली है वो किस तरह से होने वाली है। अब आपको पता तो चल गया कि Odd Days क्या होने वाले हैं, किस तरह से निकालने हैं हमें, ये सारी चीजें पता चल गई, ठीक है। Every ordinary year has 365 Days, हर एक ऑर्डिनरी Year में कितने Days होते हैं? 365 Days होते हैं। 365 Days का मतलब अगर हम इसमें 7 का डिवाइड करेंगे 365 में तो हमें टोटल 52 प्लस 1, 52 प्लस 1 मतलब कि 52 Week तो आपको कंप्लीट मिलेंगे और 1 डे आपको क्या मिलेगा? एक्स्ट्रा मिलेगा। मतलब कि 1 डे एक्स्ट्रा का मतलब क्या हो गया, वो आपके पास मंडे। क्लियर? चलो ऑर्डिनरी Year में आपके पास नंबर ऑफ Odd Days कितने हैं? 1। अगर आपसे पूछा जाए कि 2017 में नंबर ऑफ Odd Days बताइए, बता सकते हो ना? अगर सिर्फ और सिर्फ मैं पर्टिकुलर 2017 की बात करूं तो, ऑल ओवर की नहीं बात कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ पर्टिकुलर 2017। क्लियर? मतलब कि हर एक Year में नंबर ऑफ Odd Days अगर आपसे पूछा जाए तो वो कितना होगा? 1। कब? जब आपके पास ऑर्डिनरी Year हो। क्लियर? लीप Year में ये कंसेप्ट चेंज हो जाता है। एवरी लीप Year 366 Days, अगर लीप Year में आपको पता है 366 Days हैं तो नंबर ऑफ वीक्स कितने होंगे? 52। नंबर ऑफ Odd Days कितने होंगे? 2। मतलब कि इसमें 2 Days क्या होंगे? एक्स्ट्रा होंगे। तो लीप Year में आपके पास नंबर ऑफ Odd Days 2 होते हैं, ऑर्डिनरी Year में लीप, आपके पास नंबर ऑफ Odd Days 1 होता है। अगर हम यहां पर देखते हैं Odd Days ऑफ 100 Year, अगर आपको 100 साल में आपको पूछा जाए कि 100 साल में कितने आपके पास Odd Days होंगे तो वो होंगे आपके पास 5। Odd Days ऑफ 200 Year, 200 साल में कितने Odd Days होंगे? 3। Odd Days ऑफ 300 ईयर्स, 300 साल में कितने Odd ईयर्स? 1। 400 साल में कितने Odd ईयर्स? 0। समझ में आ गया? बिल्कुल ध्यान से देखो, 100 साल में नंबर ऑफ Odd ईयर्स, Odd Days 5, फिर 200 ईयर्स में नंबर ऑफ Odd Days 3, 300 Year में नंबर ऑफ Odd Days 1 और 400 ईयर्स में नंबर ऑफ Odd Days 0। कोई दिक्कत है क्या यहां तक? नहीं है। फटाक से स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीनशॉट ले लो, नोट करना है तो नोट करो। ओके, हो गया यहां तक, चलें आगे। चलिए नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं हम कि किस तरह से Odd days निकाले जाते हैं, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। 100 ईयर्स की बात की जाए तो 100 ईयर्स को हम क्या लिख सकते हैं, 76 ऑर्डिनरी Year प्लस 24 लीप Year. मतलब कि 100 ईयर्स में 76 तो आपके पास ऑर्डिनरी Year रहने वाले हैं और 24 आपके पास क्या रहने वाले हैं, लीप Year रहने वाले हैं। मतलब कि यहाँ पर 365 Days होंगे और यहाँ पर 366 Days होंगे। Clear? The Year 100 is not a leap Year. 100 जो है वो लीप Year नहीं होगा आपका, ये ध्यान रखना। हर एक Year में अगर एक आपके पास ऑर्डिनरी Year में एक और डे है तो 76 Year में कितने Odd days होंगे, 76। अगर आपके पास 26 लीप Year में, 26 लीप Year में अगर आपसे बोला जाए कि एक लीप Year में आपके पास 2 Odd days हैं तो 26 लीप Year में कितने Odd days होंगे, 52। कोई दिक्कत नहीं। ओके, सॉरी 24 लीप Year में कितने होंगे आपके पास, 24। तो फाइनली इन दोनों को जब हम सॉल्व करते हैं 76 48 कितना होगा, 124। तो आपके पास ये हो गया 124। अब 124 में फिर आप 7 का डिवाइड करोगे, मतलब कि Week में इसे कन्वर्ट करोगे, तो 7 का डिवाइड करने पर आप ये देखते हो कि आपके पास 5 रिमाइंडर बचता है और ये जो 5 रिमाइंडर बच रहा है यही आपके पास Odd days है। इसीलिए 100 ईयर्स में आपके पास नंबर ऑफ Odd days जो रहने वाले हैं वो ओनली ऑन 5 रहेंगे। क्लियर, समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट देखो, सिमिलरली 200 ईयर्स की अगर हम बात करते हैं, 200 ईयर्स में 10 Odd days होंगे। कितने Odd days होंगे? 10 Odd days होंगे। अब 10 Odd days अगर आपके पास हैं, 10 Odd days अगर आपके पास है, देखो यहां पर 5 है तो श्योर है कि नेक्स्ट 10 ही होंगे, क्योंकि ये जो है इसका जस्ट डबल है, यहां 5 तो यहां 10। अब 10 में आप 7 का डिवाइड करोगे तो कितने Odd days मिलेंगे आपको, 3 मिलेंगे। तो फाइनली आपके पास नंबर ऑफ Odd days कितने हैं 200 ईयर्स में, 3 है। नेक्स्ट देखो 300 ईयर्स में, 300 ईयर्स में Odd days कितने मिलेंगे आपको, 15। 15 में अगर आप 7 का डिवाइड करोगे तो 15 में 7 का डिवाइड करने पर फाइनली एक आपको रिमाइंडर मिलेगा और वो रिमाइंडर जो मिल रहा है वही आपका Odd days है। तो इसीलिए कहा गया है कि 300 ईयर्स में ओनली ऑन 1 Odd days रहने वाला है। क्लियर? 400 ईयर्स की अगर हम बात करते हैं तो 400 ईयर्स में 0 ऑड डे रहने वाला है। क्यों? क्योंकि 21 में अगर आप 7 का डिवाइड करोगे तो फाइनली आप क्या देखोगे कि आपके पास यहां पर 0 रिमाइंडर मिलेगा और 0 Odd days ही है। Okay, similarly 800, 1200, 1600, 2000, 2400 years contain 0 odd days. इन सभी में क्या रहने वाला है आपके पास, 0 Odd days रहने वाला है। After counting the odd days we find the days according to the number of odd days. ठीक है, हम यहां पर after counting the odd days we find, हम फाइंड कर सकते हैं according the number of odd days. ठीक है, ऑड नंबर्स को काउंट करके हम किसी भी Year के यहाँ पर किसी भी नंबर से हम यहाँ पर Odd days फाइंड कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना होगा, Odd days को काउंट करना होगा। Sunday for zero odd days, Sunday किसको रिप्रेजेंट करेगा, जीरो ऑड डे को। मंडे किसे रिप्रेजेंट करेगा, वन ऑड डे को। Tuesday two odd days, Thursday Wednesday three odd days, Thursday four odd days, Friday five odd days और sorry Saturday six odd days. Clear, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, सब कुछ काफी अच्छे से इजीली समझ में आ गया। अब आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो, नोट करना है तो आप इसको नोट भी कर सकते हो जल्दी से, फटाफट से। चलें आगे आ जाओ। जैसा कि आप देख रहे हो टेबल फर्स्ट क्या कहना चाह रही है टेबल फर्स्ट, ये देखो आपको Days लिखे हुए हैं और आपको Odd days, यहाँ ओल्ड हो रहा है, इसको थोड़ा सा चेंज कर लो आप, इसे ओड बना दो, ठीक है, ओड थोड़ा सा चेंज कर लेना बेटा, इसको ओड लिख लेना, ठीक है, ओड डबल डी। संडे किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, जीरो को, मंडे वन को, ट्यूसडे टू को, Wednesday three, Thursday four, Friday five and Saturday six. कोई प्रॉब्लम नहीं। चलिए Odd days for month in a year, एक मंथ के कोई से भी अगर आपसे पूछे जाए कि नंबर ऑफ Odd days बताइए तो आप किस तरह से बताओगे वो देखो, ठीक है। देखो यहां पर पहले हम ये वाला जो सेक्शन है हमारा ये Odd days के लिए है और वो है ऑर्डिनरी Year, ये वाला सेक्शन लीप Year और Odd days, ठीक है। पहले हम इस सेक्शन की बात करते हैं। जनवरी, जनवरी में टोटल कितने Odd days रहेंगे आपके पास, थ्री रहेंगे। क्यों रहेंगे? अरे भाई थर्टी वन में आप थ्री का डिवाइड, सेवन का डिवाइड करके देखो कितना मिलेगा आपको, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, मतलब फोर Week तो कंप्लीट हो रहे हैं और थ्री Days एक्स्ट्रा निकल रहे हैं, तो नंबर ऑफ Odd days कितने हैं आपके पास, थ्री। फरवरी twenty eight, twenty eight days के according zero odd days, March three odd days, April two odd days, May three odd days, June thirty odd days, thirty days में आप टू Odd days मिलेंगे। तो फाइनली यहां देखते हो कि नंबर ऑफ आपके पास Days जो रहेंगे इन सिक्स मंथ के वन एटी वन Days रहेंगे और यहां पर आपके पास और Days जो रहेंगे टोटल वो रहेंगे सिक्स, कोई दिक्कत नहीं। July three odd days, August three odd days, September two odd days, October three odd days, November two odd days, December three odd days. तो फाइनली आप क्या देख रहे हो, देखो जिस जिस मंथ में थर्टी वन है उसमें थ्री Odd days है, जिस जिस मंथ में थर्टी Days है उसमें टू Odd days है और जिस मंथ में ट्वेंटी एट Days है उसमें जीरो Odd days है। क्लियर, समझ में आ गया? तो फाइनली ये रहा आपके पास यहां पर इसका ग्राफ, कोई दिक्कत है क्या? नहीं है। थ्री यहां से अगर हम काउंट करते हैं तो three, three six, three nine, three twelve, twelve और फोर, सिक्सटीन और वन, सेवनटीन।
सिक्सटीन, तो सिक्सटीन और ये कितना हो गया आपके पास सिक्स, ठीक है, सिक्सटीन सिक्स हो गया आपके पास, कितना हुआ सिक्सटीन सिक्स ट्वेंटी टू। अब ट्वेंटी टू में आप सेवन का डिवाइड करो, फाइनली ट्वेंटी टू में आप सेवन का डिवाइड करते हो तो वन रिमाइंडर मिलता है, तो इसीलिए वन एटी फोर Days में आपके पास कितने Odd days मिले, वन। अब हम बात करते हैं लीप Year की, ठीक है। लीप Year के अकॉर्डिंग अगर हम इसको ध्यान से देखते हैं तो हमें क्या नजर आता है, जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। यहां पर हमारे पास ये सारे मंथ्स हैं और ये इनके Days लिखे हुए हैं। जनवरी थर्टी वन, फेब लीप Year में फेब ट्वेंटी नाइन Days की रहेगी, मार्च थर्टी वन Days, अप्रैल थर्टी Days, मई थर्टी वन, जून थर्टी। तो फाइनली Odd days कितने होंगे, three one three two three two, okay. तो फाइनली इनको काउंट करो, three one four, four three seven, seven और टू नाइन, नाइन थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व और टू फोर्टीन। फोर्टीन में आप सेवन का डिवाइड करोगे तो कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। Odd days क्यों, क्योंकि रिमाइंडर क्या है यहाँ पर जीरो है, तो Odd days भी कितना हुआ जीरो। तो फाइनली यहां तक आपको जीरो Odd days मिले। जुलाई thirty one Days, अगस्त thirty one Days, सितंबर thirty Days, अक्टूबर thirty one Days, नवंबर थर्टी Days, दिसंबर थर्टी वन Days. तो यहां पर अगर आप इसको काउंट करते हो तो थ्री सिक्स एट इलेवन, इलेवन और टू थर्टीन, थर्टीन थ्री फिफ्टी, थर्टीन थ्री सिक्सटीन और टू, सिक्सटीन और टू कितने हो गए आपके पास, एटीन हो गए, लेकिन ये टू काउंट नहीं होगा। सिक्सटीन में आप डिवाइड करो सेवन का, सिक्सटीन में जब सेवन का डिवाइड करते हो तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन और टू रिमाइंडर बचता है आपके पास। तो नंबर ऑफ Odd days कितने रहे आपके पास, टू। तो इसीलिए कहा गया है कि लीप Year में नंबर ऑफ Odd days जो रहेंगे वो वन रहेंगे, और, अ, सॉरी ऑर्डिनरी Year में जो आपके पास Odd days रहेंगे वो रहेंगे वन, और लीप Year में नंबर ऑफ Odd days जो रहेंगे वो रहेंगे टू। अब आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको इसे नोट करना है तो नोट कर सकते हो फटाफट से जल्दी से। चलें आगे, थर्ड टेबल देखो, Odd days of every quarter, हर एक क्वार्टर में कितने Odd days हैं। एक Year को हमने फोर क्वार्टर में डिवाइड कर दिया, ठीक है। आपको डेट लिखी हुई नजर आ रही है, फर्स्ट जैन से थर्टी फर्स्ट मार्च, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी जून, फर्स्ट जुलाई से थर्टी सितंबर और फर्स्ट अक्टूबर से थर्टी दिसंबर, और फिर वो कंप्लीट हो गया वन Year. ये है आपके पास टोटल Days और ये है आपके पास Odd days, ठीक है। ऑर्डिनरी Year और लीप Year, इधर भी ऑर्डिनरी और लीप। यहां पर आपको फर्स्ट जो आपके पास है क्वार्टर, इस फर्स्ट क्वार्टर में आपको ऑर्डिनरी ईयर्स भी न, ऑर्डिनरी Days भी नजर आ रहे हैं, लीप Days भी नजर आ रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर भी नजर आ रहे हैं। तो फाइनली इसका जो रिजल्ट निकलेगा वो क्या निकलता है, वन और टू। ऑर्डिनरी ईयर में आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ओड डे होगा और लीप ईयर में आपके पास टू Odd days रहेंगे। इतनी सी बात ध्यान रखना, ओके। कोई दिक्कत नहीं, छापना है छापो, नोट करना है नोट करो। चलते हैं फिर हम इसके आगे चलें। चलो time sequence test. Time sequence test में आपसे क्या पूछा जाएगा ये देख लो पहले। टाइम सीक्वेंस टेस्ट में आपसे ये पूछा जा सकता है कि मान लीजिए, मान लीजिए आपको कहीं जाना है, ठीक है, आपको जयपुर से दिल्ली जाना है। अब आपकी जो बस थी वो नाइन थर्टी पर थी, कितने पर थी, नाइन थर्टी पर थी, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। अब आप जब बस स्टैंड पहुँचते हो तो आपको वहाँ इन्फॉर्म किया जाता है कि आपकी बस 15 मिनट्स पहले ही क्या हुई है, निकल चुकी है। तो बस का आप एग्जैक्ट टाइम फाइंड करो। तो आप क्या करोगे, क्या करोगे फटाफट से बोलो, नहीं आया समझ में, या फिर इस तरह से समझो कि आपको जयपुर से दिल्ली जाना है। फर्स्ट बस अगर आपकी नाइन थर्टी पर थी और सेकंड बस जो है आपकी वो नाइन फोर्टी फाइव पर है, और आपसे कहा जाता है कि नाइन थर्टी वाली जो बस है वो कैंसिल हो जाती है और आपको उससे पहले वाली बस में ही निकलना था, तो आपका वो जिस बस में जाना था वो उस बस का टाइमिंग क्या है। तो आप क्या देख रहे हो कि नाइन थर्टी पर कोई बस है और नाइन फोर्टी फाइव पर कोई बस है, मतलब कि फिफ्टीन मिनट का गैप है। कितना ड्यूरेशन है इनके बीच में, फिफ्टीन मिनट्स का। तो फिफ्टीन मिनट्स के ड्यूरेशन में हमें क्या समझ में आ रहा है यहाँ पर, फिफ्टीन मिनट्स के ड्यूरेशन में हमें क्लियर पता चल रहा है यहाँ काफ़ी अच्छे से कि हमारी जो फर्स्ट बस थी वो नाइन फिफ्टीन पर थी। ओके, क्लियर है। चलो फर्स्ट क्वेश्चन देखो, what was the day of fifteen August nineteen forty seven? nineteen forty seven fifteen अगस्त को कौन सा डे था, आपको ये फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, फिफ्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन को कौन सा डे था, आपको ये फाइंड करना है। इस तरह के आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे और आपको इन्हें सॉल्व करना है। तो देखो किस तरह से करोगे, इसके लिए आओ देखिए जरा किसमें कितना है दम। नाइनटीन फोर्टी सेवन, पहले तो आप इसको क्या लिख सकते हो ये बताओ। क्या मैं इसे sixteen hundred plus three hundred plus forty seven लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? हाँ या ना? बिल्कुल। सिक्सटीन ईयर्स, सिक्सटीन हंड्रेड ईयर्स में Odd days, ठीक है, थ्री हंड्रेड ईयर्स में Odd days, क्लियर? 1600 इयर्स में कितने Odd days है आपके पास? जीरो Odd days है। क्यों? क्योंकि आपको पता है 400 इयर्स में जीरो है, तो फोर इंटू फोर वो सिक्सटीन ही होगा, तो फाइनली जीरो इंटू जीरो भी कितना होगा? जीरो। क्लियर? 300 इयर्स में कितने Odd days है? वन। आ जाओ चेक करा देता हूं, कहीं मन में डाउट रह जाए कि सर कैसे। देखो देखो Odd days of 300 years कितने हैं? वन है। चलो आ जाओ आप फटाफट से यहां पर आ जाओ पोजीशन पर, ठीक है। यहां आप देखो ध्यान से, यहां पर देखने पर आपको क्या मिलता है, इस 47 को 47 इयर्स की अगर हम बात करते हैं तो 47 इयर्स के अकॉर्डिंग हमारे पास 36 इसमें ऑर्डिनरी इयर्स होंगे, ठीक है, प्लस 11 इसमें लीप Year होंगे। कोई प्रॉब्लम नहीं, यहां तक सब कुछ समझ में आ गया ना। चलो यहां से ध्यान से देखो, यहां से बिल्कुल ध्यान से देखना, 1947 भी आपका पूरा नहीं है, 15 अगस्त है, मतलब कि 15 अगस्त की अगर हम बात करेंगे यहां पर तो इसको हम ध्यान से देखते हैं तो कहां तक है ये, ये आपके पास है फर्स्ट जैन से, फर्स्ट जैन 47 से 15 अगस्त 47 तक, ठीक है, क्लियर। चलो अब यहां पर देखो, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग देखते हो तो एक ऑर्डिनरी Year में कितने Odd days? वन प्लस यहां से अगर आप देखते हो एक लीप Year में कितने Odd days? टू, तो फाइनली ये हो गया 36 और ये हो गया 22, तो कितना होगा ये आपके पास 8 और 5, 58। 58 में अगर आप 7 का डिवाइड करोगे तो फाइनली कितना मिलेगा आपको ये, देखो फटाफट से, सेवन एट ज़ा fifty six, eight week plus two days, ठीक है, तो 8 Week तो कंप्लीट हो रहे हैं, तो फाइनली यहां से आपको क्या मिलेंगे, 2 Odd days मिलते हैं। कितने Odd days मिलते हैं? 2 Odd days मिलते हैं। क्लियर। अब हम यहां पर बिल्कुल ध्यान से देखें तो जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और 15 अगस्त, ठीक है। जैन में कितने Days? 31। अब ये देखो 47 क्या आपका लीप Year था, 4 का डिवाइड करके देख लो, कहीं से कहीं तक नहीं है चांसेस, तो कितने Days रहेंगे इसमें आपके पास? जब ये आपके पास लीप Year नहीं था तो फेब मंथ जो है वो कितने Days का है? 28। जैन, फेब, मार्च, thirty one, April thirty, May thirty one, June thirty, July thirty one और फिफ्टीन। एक और बार काउंट कर ले, Jan Feb March April May June July और अगस्त। ओके, अब इस पूरे का अगर आप सम करते हो तो सम क्या मिलता है आपको, फटाफट से बताओ। यहां से सम करने पर आपको मिलता है five six seven eight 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 sixteen और वन सेवनटीन का सेवन, कैरी कितना गया, वन गया, वन और one two, two three five, five और three eight, eight three eleven, fourteen, seventeen, nineteen और ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें डिवाइड करो सेवन का, तो फाइनली सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, वन बच गया, सेवन टू जा फोर्टीन, कितना फोर्टीन, कोई दिक्कत नहीं। देखो बिल्कुल ध्यान से, यहां पर अगर आप देखते हो तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है, वन बच गया, सेवन टू जा फोर्टीन प्लस थ्री Days, तो थर्टी टू वीक्स और थ्री Days, ठीक है। तो यहां पर आपको ध्यान से देखने पर क्या नजर आ रहा है, सारी चीजें आपके सामने हैं। अब फटाफट से मुझे आप ये बता दो कि आपका करेक्ट आंसर क्या है, फटाफट से जल्दी से। थ्री Odd days यहां से है, टू Odd days यहां से है और वन Odd days यहां से सिक्स, मतलब कि सैटरडे आपका करेक्ट आंसर है, यही मिलेगा। फटाफट से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से फटाफट से। एक बार और काउंटिंग कर लेना ध्यान से। अगर हम ध्यान से देखते हैं तो three thirty thirty sixty thirty ninety one twenty one fifty one fifty और ये कितना हो गया हमारे पास वन एटी, वन एटी और ट्वेंटी टू हंड्रेड, टू हंड्रेड और nine ten, ten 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 eleven twelve, twelve और फाइव सेवनटीन, सेवनटीन और टेन सेवनटीन, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, बिल्कुल सही। One two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight. तो फाइनली आपको देखो यहां से कितने Odd days मिलते हैं, थ्री Odd days यहां से मिलते हैं, ठीक है, टू Odd days यहां से मिलते हैं, वन Odd days यहां से मिलता है, तो फाइनली थ्री टू फाइव और वन सिक्स। तो फाइनली क्या देखते हो आप, सिक्स, सिक्स का मतलब सैटरडे, करेक्ट आंसर। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करके बताओ मुझे फटाफट से जल्दी से, इसका क्या करेक्ट आंसर है आप फटाफट से बता दो मुझे जल्दी से। एक मिनट बेटा, एक बार हम इसको देख लेते हैं। थर्टी सिक्स और इलेवन, ठीक है, फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन की बात की जा रही है, फोर्टी सेवन की बात की जा रही है, तो ध्यान से अगर हम देखते हैं तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको हम 46 ईयर्स ही तो लिखेंगे, हमने थोड़ा सा यहाँ करेक्शन करना है। क्या लिखेंगे हम इसे? 46, और 46 लिखते हैं तो यहाँ पर हमारे पास 35 और 11 ये होगा, ठीक है, क्लियर है? क्योंकि ये तो पूरा कंप्लीट ईयर कहाँ है हमारे पास, ये कंप्लीट ईयर है क्या? नहीं है। जब ये कंप्लीट ईयर नहीं है मतलब कि थोड़ा सा आंसर में करेक्शन होगा, और करेक्शन क्या है आपके पास 35 और तो यहाँ 35 होगा, 35 होगा तो ये भी 35 होगा और ये 57 होगा, और जब ये आपके पास 57 होगा तो यहाँ पर आपको ओनली ऑन 1 डेज ही मिलेगा, ठीक है, 1। तो फाइनली ये क्या देखते हो, 0 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 3, तो 5 Odd days है आपके पास। कितने Odd days है? 5 Odd days है। 5 Odd days का मतलब 0 1 2 3 4 5, ठीक है। तो finally Sunday Monday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday और फ्राइडे, क्या मिला आपको? फ्राइडे। फ्राइडे कहाँ है? ऑप्शन ए में। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन है, बी नहीं है, ठीक है। हमने क्या किया था, इसको पूरे को ले लिया था, जबकि ये पूरा नहीं आएगा, यहाँ पर 47 इयर्स नहीं आएंगे, ओनली ऑन 46 इयर्स ही आएंगे, क्योंकि ये कंप्लीट ईयर नहीं है ना आपका, इसलिए। ओके, अब नोट कर सकते हो आप फटाफट से, जल्दी से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। कोई प्रॉब्लम है क्या? हाँ या ना? चलें आगे, चलिए। Find the day of the week on 16 Jan 1669। अब देखो 1669, 1669 को क्या करोगे, क्या लिखोगे आप? 1600 प्लस 69 मतलब कि 68 प्लस डे क्या है यहाँ पर 16 जैन, 16 जैन को हमें बताना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर अगर आप यहाँ पर देखते हो तो 1600 में कितने Odd days है? 0 Odd days है। कितने Odd days है आपके पास? 0 Odd days है। तो फाइनली यहां से अगर आपको देखने को मिलता है तो इसको आप क्या लिख सकते हो, मुझे तो ये बता दो, सिर्फ और सिर्फ क्या बताना है कि इसे आप क्या लिख सकते हो। तो इसे आप अगर 68 की बात करते हैं, 68 को अगर आप देखते हो तो आपके पास लीप ईयर है, 68 लीप ईयर है, मतलब कि ये होगा सेवेंटी फोर, सेवन, एक मिनट, 68 मतलब कि 4 टाइम्स। तो 68 में 4 का डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा, देखो फटाफट से, फोर वन ज़ा फोर, और कितना मिल गया यहाँ से 17, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। तो जब आप इसको देखते हो तो 68 माइनस 17 मतलब कि ये यहाँ पर वन और ये कितना हो जाएगा आपके पास, फटाफट से देखोगे तो फाइव, फिफ्टी वन तो आपके पास यहाँ पर ऑर्डिनरी ईयर है और वन आपके पास क्या है, सेवनटीन आपके पास क्या है, लीप ईयर है। और इस बेस पर आप इसको सॉल्व कर सकते हो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थर्सडे इसका आंसर आएगा, चेक कर लेना आप। अभी जो हमने क्वेश्चन किया है उसी तरह से है। ओके, तो ये बेटा आज का हमारा Lecture था जो डिपेंडेंट था Calendar test पर। आई होप आपको काफ़ी इजीली और काफ़ी अच्छे से समझ में आया है। अब आपको क्या करना है, फटाफट से वीडियो को लाइक करना है, चैनल शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलना है, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। फिर नेक्स्ट Lecture में मिलते हैं इसके कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।